हेलो स्टूडेंट्स, मेरे चैनल LFD Hindi tutorial में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा 12 की सृजन पुस्तक का पाठ 17, मैं और मैं। मैं और मैं एक निबंध है और जिसके निबंधकार हैं कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर। इस पाठ को पढ़ाने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगी कि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे आने वाले हर नए वीडियो का लाभ सबसे पहले आपको मिल सके। आइए अब हम पढ़ते हैं कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का लेखक परिचय। कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का जन्म सन 1906 में सहारनपुर जिले के देवबंद ग्राम में हुआ था। स्वतंत्रता आंदोलन के कारण कई बार उन्होंने जेल यात्राएं भी की। ये मुख्यतः पत्रकारिता से भी संबंधित रहे हैं। ज्ञानोदय तथा नया जीवन के ये संपादक भी रहे हैं। अब हम पढ़ते हैं उनकी रचनाएं। रचनाएं में सबसे पहले हम पढ़ेंगे कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर के निबंध संग्रह। उनके निबंध संग्रह इस प्रकार से हैं: जिंदगी मुस्कुराई, माटी हो गई सोना, बाजे पायलिया के घुंघरू, दीप जले शंख बजे। अब आते हैं उनके कथा संग्रह। कथा संग्रह इस प्रकार से हैं: आकाश के तारे, धरती के फूल। अब है उनके रिपोर्ताज। रिपोर्ताज में है क्षण बोले कण मुस्काए। अब हम पढ़ते हैं इस पाठ का पाठ परिचय। प्रभाकर जी का प्रस्तुत निबंध मैं और मैं जिए तो ऐसे जिए शीर्षक से लिया गया है। इस निबंध में उन्होंने बताया है कि व्यक्ति को अपने विषय में सोचना चाहिए, अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए और निरंतर कर्म करते रहना चाहिए। आइए अब हम पढ़ते हैं कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का मैं और मैं निबंध। जब देखो गुमसुम, जब देखा गुमसुम, अरे भाई तुम्हें क्या सांप सूंघ गया है कि सुबह के सुहावने समय में यूं चुपचाप बैठे हो? तुमसे अच्छे तो देवी कुंड के कछुए ही हैं कि तैरते नजर तो आ रहे हैं। उठो, दो चार किलकारियां भरो और अंगीठी के पेट में गोला डालो, जिससे अपना भी पेट गरमाए।
ओहो, तुम कहाँ से आ टपके इस समय? कोई कितने ही गंभीर मूड में हो, विचारों की कितनी ही गहराइयों में उतर रहा हो, तुम्हारी आदत है बीच में आ कूदना और फैलाने लगना लंत रानियों के लच्छे एक के बाद एक। लंत रानियों लंत रानियों के लच्छों से मतलब है यहाँ पर मन गढ़ंत कहानी बनाना। यह सच है कि यह बहुत बुरी आदत है। तो हम लंत रानियों के लच्छे फैलाते हैं और तुम गंभीर मूड में रहते हो। सच्चाई यह है भाईजान कि जमाना बहुत खराब है। जिस गधे को नमक दो वही कहता है मेरी आंख फोड़ दी। हम जा रहे थे अपने काम, तुम्हें दूर से देखा सुस्त, रास्ता काटकर इधर आए कि देखें तो माजरा क्या है और मामला कुछ गड़बड़ हो तो कुछ मदद करें। पर तुम्हारे तेवर कुछ ऐसे बदले हुए हैं कि जैसे हम सुबह सुबह चार रुपए उधार मांगने आ गए हों और पहले इसी तरह हाथ उधार उठाए रुपए हमने अभी तक वापस ना किए हों। बहुत अच्छे रहे। ना ना, यह बात नहीं है, तुम्हारा आना सर आंखों पर। तुम भी ये क्या बात कह रहे हो, पर बात यह है कि मैं इस समय बहुत गहरे चिंतन में था और लो बताऊं तुम्हें गहरे चिंतन में क्या था। मैं अपने आप में खोया हुआ हूं आज। वाह भाई वाह, क्या कहने। लो फिर बताऊं तुम्हें भी एक बात कि आज तुमने ऐसी दूर की हाँकी कि अब तक के सब छोंक मात हो गए। हाँ जी, तो आज तुम अपने आप में खोए हुए हो, मियाँ खोए हुए हो तो डोंडी पिटवाओ या पुलिस में रिपोर्ट लिखाओ। खड़े खड़े क्या देख रहे हो भेंगे बबूल से? तुम तो अजीब आदमी हो कि मैं कह रहा हूं संत स्वभाव एक गहरी बात और तुम उड़ा रहे हो गुटप्पे। पर बात यह है कि पढ़ाई के लिए एक पैसा कभी किसी मास्टर को तुमने दिया नहीं, अक्ल आए भी तो कहाँ से? लो फिर मैं आज तुम्हें तुम्हारे ही जैसों की एक कहानी सुनाता हूँ, उसे सुनकर तुम समझोगे कि कैसे आदमी अपने आप में खोया जाता है। पांच आदमी आपस में गहरे दोस्त थे। करने धरने को कुछ नहीं, खाने को दोनों समय रोटी और पीने को भंग चाहिए। पांचों पक्के भंगड़ी पिए और धुत पड़े रहे। एक दिन कहीं मंदिर में बैठे घोंट रहे थे कि उन पांचों की स्त्रियां इकट्ठी होकर जा पहुंची और लगी दिल के गुबार निकालने। जो दस पांच आदमी वहां और थे उन्होंने भी इन स्त्रियों की बात का समर्थन किया। बड़ी बेइज्जती हुई और पांचों ने कहीं परदेश में जाकर रोजगार करने का फैसला लिया। पांचों चल पड़े। चलते चलते आपस में सलाह की कि भाई होशियारी से चलियो, कहीं रास्ते में ऐसा ना हो कि सांझ हो जाए, जरा गहरी और कोई खोया जाए।
लौटकर उसकी घरवाली को क्या जवाब देंगे? फिर कुछ दूर गए, रात हुई, एक मंदिर में पड़कर सो गए। सुबह उठते ही तब पाया कि भाई पहले गिन लो, सब चौकस भी हैं। उनमें से एक ने सबको गिना, एक, दो, तीन, चार। फिर गिना, एक, दो, तीन, चार। ज़ोर से चिल्लाकर कहा, अरे, हम तो घर से पाँच चले थे, ये तो रात भर में ही चार रह गए। दूसरे ने दोबारा सबको गिना, पर वे ही चार। तीसरे ने गिना, तब भी चार ही रहे। मामला संगीन हो गया और तब पाया कि लौटकर घर चलें। शायद पांचवा आदमी रात को घर लौट गया हो। रास्ते में सबके सब रोते पीटते लौट रहे थे कि एक समझदार आदमी मिला। उसने उन्हें रोककर पूछा कि वे किस मुसीबत में हैं। उन्होंने बताया कि हम घर से पाँच चले थे, पर रात भर में चार ही रह गए। उस आदमी ने इन्हें गिना तो वे पाँच थे। उसने कहा, भले आदमियों, तुम घर से पाँच चले थे और पाँच ही अब हो तो रो क्यों रहे हो? सब इन भंगड़ियों में से एक ने फिर सबको गिना, एक, दो, तीन, चार। समझदार ने कहा, अरे भोंदू, अपने को तो गिन। अब इन लोगों की समझ में आया कि मामला यह है कि जो गिनता है, अपने को भूल जाता है। वही हाल मेरा हो रहा है कि मैंने घर की सोची, पड़ोसी की सोची, देश की सोची और यूँ समझो कि दुनिया बातें सोच मारी, पर अपनी बात भूल गया और कभी यह ना सोचा कि आखिर मेरा मेरे प्रति क्या कर्तव्य है और क्या अधिकार है। आज मैं यही सोच रहा था कि तुम आ गए। कहो फिर, मैं गहरे चिंतन में था या नहीं? भाई, बात तो तुम्हारी कुछ पते की सी लगती है। हम दुनिया की बात सोचते हैं, पर अपनी नहीं। और सच बात बड़े कह गए हैं कि आप मरे जग पर लो, यानी हम मर गए तो दुनिया मर गई। हम नहीं तो जहान नहीं। बात मन को लगती है, पर अपने बारे में सोचे ही क्या? नहीं सोचते तो लिखाओ पशुओं में नाम, क्योंकि जो सोचता नहीं वह पशु है, जानवर है। तो हम पशु हैं आपकी राय में, वाह साहब, आप हमें पशु बता रहे हैं, पर भाई यह तो बताओ कि तुम्हें हमारी पूंछ और सींग किधर दिखाई दिए हैं? पूंछ और सींग? पशु बनने के लिए पूंछ और सींग की ज़रूरत नहीं पड़ती। बात यह है कि पशुता और मनुष्यता दो भाव हैं। जो पहले सोचे और फिर चले वह मनुष्य, और जो सोचे कुछ नहीं, बस जिधर हवा ले जाए चला चले वह पशु। अब आई तुम्हारी समझ में मेरी बात। तो सोचना ज़रूरी है।
जी हाँ, सोचना जरूरी है और अपने बारे में सोचना जरूरी है। मैं यही जरूरी कार्य कर रहा था जब तुम आए। महाकवि शेख सादी एक दिन अपने बेटे के साथ सुबह की नमाज पढ़कर लौट रहे थे। उनके बेटे ने देखा कि रास्ते के दोनों तरफ वाले घरों में अभी तक बहुत से आदमी सोए पड़े हैं। उसने अपने पिता से कहा, अब्बा, ये लोग कितने पापी हैं कि अभी तक पड़े सो रहे हैं और नमाज पढ़ने नहीं गए। विचारक शेख सादी ने दुख भरे स्वर में कहा, बेटा, बहुत अच्छा होता कि तू भी सोता रहता और नमाज पढ़ने ना आता। बेटे ने आश्चर्य से पूछा, ये आप क्या कह रहे हैं मेरे अब्बा? शेख सादी ने और भी गहरे में डूबकर कहा, तब तू दूसरों की बुराई खोजने के इस भयंकर पाप से तो बचा रहता मेरे बेटे। मतलब यह कि अपने बारे में सबसे पहले जो बात सोचने की है वह यह कि मेरा यह अधिकार है कि मैं अच्छे काम करूं, अपने जीवन को ऊंचा उठाऊं, पर मेरा यह कर्तव्य भी है कि जो किसी कारण से अच्छे काम नहीं कर रहे हैं या साफ शब्दों में गिरे हुए हैं, उन्हें अपने कामों से ऊंचे ऊंचे उठने की प्रेरणा देते हुए भी उन पर अपने अहंकार का बोझ ना लादूं, क्योंकि अहंकार घृणा का पिता है और घृणा जीवन की संपूर्ण ऊंचाइयों की दुश्मन है। खास बात यह है कि घृणा उसका घात करती है, घात करना यानी उसको नुकसान पहुंचाती है जो घृणा करता है, और इस तरह मैं दूसरों से घृणा करके अपना ही घात करता हूँ। तो घृणा को रोकना जरूरी है? हाँ जी, घृणा को रोकना, उसे उत्पन्न ही ना होने देना बहुत जरूरी है। पर रोकने की बात कहकर तुमने मुझे एक पुरानी बात याद दिला दी। मेरे एक मित्र हैं श्री कौशल जी, उन्हें अपने जीवन में पहली असफलता यह मिली कि एंट्रेंस पास ना कर सके और नाइन्थ में ही उन्हें स्कूल को नमस्कार करना पड़ा। इनके कुछ दिन बाद ही उन्होंने छोटा सा प्रेस खोल लिया। साजी समझदार था, कर्जा प्रेस के नाम लिखता रहा, आमदनी अपने। प्रेस फेल हो गया और मेरे मित्र चौराहे पर खड़े दिखाई दिए। अपने पिता की पूरी पूंजी लगाकर उन्होंने बर्तनों का एक कारखाना खोल लिया। बर्तन बनते, कलई होती, रुपए छनका करते, सेठों में गिनती होने लगी। पर तभी उनकी पत्नी बीमार हो गई, उसे लिए इरविन अस्पताल पड़े रहे। कारखाना मजदूर खा गए। पांच महीने बाद लौटकर आए तो लेना कम था, देना बहुत। यहाँ भी ताला बंद किया। पंसारी की थोक दुकान थी, मेवा के ढेर लग गए, ढेरों आती बोरियों जाती, फिर रुपया बरसने लगा। पर जाने कैसे ये घटनाएं भी छितरा गई और पत्नी का सारा जेवर बेचकर जान छूटी।
खाली तो रह ही ना सकते थे। घर से दूर जाकर होटल खोल लिया, चला, चमका और ठप हो गया। वहां से भी हटे और अपने संबंधी की सोडा वाटर फैक्ट्री में बैठने लगे। यहाँ से एक बीमा कंपनी में गए, खूब चमके। बीमा कंपनी में डायरेक्टरों का कुछ झमेला मचा तो इन्होंने शरबत की दुकान खोल ली और एक अखबार निकाल दिया। दोनों खूब चले, पर चलकर टिके नहीं, चले ही गए। अब ये एक बहुत बड़ी कंपनी के मैनेजर डायरेक्टर थे। यहाँ ये ऐसे चमके कि पिछली सब चमके धीमी पड़ गईं। एक बार तो ऐसी हवा बंधी कि गांठ बंध गई, पर फिर बे ही बहुत सी बातें इकट्ठी हुई और कंपनी में ताला पड़ा। मेरे मित्र अब पुस्तक प्रकाशक थे। बाजार उनकी पुस्तकों से दाया हुआ था। धूम थी, खूब जोर रहे। देश स्वतंत्र हुआ। उन्हें एक यात्रा के बीच में एक जाति के लोगों ने उतार लिया और जाने कितने दिन बंदी रहे, जाने कैसे बचे और कहाँ कहाँ भटकते रहे। बहुत दिन बाद एक पत्रकार के रूप में प्रकट हुए और अब शांति के साथ सम्मान की और व्यवस्था की जिंदगी बिता रहे हैं। उन्हें देखकर बराबर मेरा दिमाग चक्कर में रहता कि ये सज्जन कितने अद्भुत हैं कि इतनी असफलताओं के थपेड़े खाकर भी निराश नहीं हुए। मैं उनके बारे में बहुत सोचता, पर उनके व्यक्तित्व का रहस्य ना समझ पाता। एक दिन एक अन्य मित्र आए, श्री सिंघल। उनका कारखाना भी फेल हो गया था और वे उसका मामला निपटाने में मेरा सहयोग चाहते थे। उनके दो मोटरें बिकनी थी, पर पूरे दाम देने वाला कोई ग्राहक बाजार में ना था। एक दिन बहुत ऊबे हुए मेरे पास आकर बोले, तो भाई साहब, जितने में बिकती है उतने में बेच दें, पर यह मामला निपटा दें। मैंने कहा, मामला तो निपटाना ही है, पर दस हजार की गाड़ियां छह हजार में कैसे बेच दूं? बोले, छह हजार में ही बेच दीजिए। बात यह है कि यह मामला निपट जाए तो मैं फ्रेश स्टार्ट ले सकता हूँ। मेरे कानों में पड़ा फ्रेश स्टार्ट, इनका अर्थ होता है नया ताजा आरंभ। सुनते ही एक नई ताजगी अनुभव हुई और मैंने सोचा कि हर नया आरंभ अपने साथ एक ताजगी, एक तेजी, एक स्फुरण लिए आता है। स्फुरण का मतलब होता है अंगों का फड़कना। तभी याद आ गए मुझे फिर कौशल जी, जो जीवन में बार बार असफल होकर भी थके नहीं, ऊबे नहीं और बराबर आगे बढ़ते रहे। और आज ही पहली बार मेरी समझ में आया उनकी उस अपराजित वृत्ति का रहस्य। यह रहस्य है नया ताजा आरंभ। बेहारे पर हार कर रुके नहीं, और इस ना रुकने में ही उनकी सफलता का रहस्य छिपा हुआ है। मैंने सोचा मेरा अपने प्रति यह अधिकार है कि मैं हार जाऊं, थक जाऊं, गिर भी पड़ूं और भूलूं, भटकूं भी, क्योंकि यह सब एक मनुष्य के नाते मेरे लिए स्वाभाविक है, संभव है। पर मेरा यह कर्तव्य है कि मैं हार कर भागूं नहीं, थक कर बैठूं नहीं, गिरकर गिरा ही ना रहूं और भूल भटक कर भरमता ही ना फिरूं। जल्दी से जल्दी अपनी राह पर आ जाऊं, अपने काम में लग जाऊं और एक नया आरंभ करूं, क्योंकि रुक जाना ही मेरी मृत्यु है और मरने से पहले न मेरा अधिकार है और न कर्तव्य। अब आते हैं इस पाठ के वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जिसमें पहला प्रश्न है, मैं और मैं पाठ के लेखक कौन है? इसका उत्तर है गा नंबर का कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर। अगला वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, लेखक के मित्र श्री सिंघल अपनी गाड़ी क्यों बेचना चाहते थे? इसका उत्तर है घ नंबर का नया व्यापार आरंभ करने के लिए। अब आते हैं अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, जिसमें पहला प्रश्न है, लेखक के मित्र अपनी गाड़ियां कितने में बेचने को राजी हो गए? इसका उत्तर है, लेखक के मित्र अपनी गाड़ियां छह हजार छह छह हजार रुपये में बेचने को राजी हो गए। अगला प्रश्न है, लेखक की दृष्टि में कौशल जी अद्भुत क्यों थे? इसका उत्तर है, लेखक की दृष्टि में कौशल जी बहुत अद्भुत थे क्योंकि अपने जीवन में अनेक बार असफल होने के बाद भी वह कभी निराश नहीं हुए। प्रश्न नंबर तीन, लेखक के मित्र श्री कौशल जी की अपराजित वृत्ति का रहस्य क्या था? इसका उत्तर है, अपराजित वृत्ति, इसका मतलब होता है हार ना मानने की इच्छा शक्ति। इसका उत्तर है, कौशल जी की अपराजित वृत्ति का रहस्य यह था कि वे कभी भी निराश नहीं होते थे तथा नई ऊर्जा के साथ ही नया काम शुरू कर देते थे। अंतिम प्रश्न है, कौशल जी का प्रेस क्यों फेल हो गया? इसका उत्तर है, कौशल जी का साझीदार बहुत चालाक था, वह कर्जा प्रेस के नाम तथा आमदनी अपने नाम लिखता रहा, इसी कारण उनका प्रेस फेल हो गया। फ्रेंड्स, आज का मेरा ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आज का मेरा ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और जो भी दूसरे स्टूडेंट जो आपकी तरह परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ इसे शेयर कीजिए और साथ ही जो भी नए व्यूवर्स हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।